तरुब्स के पेपर करते हम लोग आज पहुच गये हैं 11 जुलाई के पेपर कर डोजार इकीस की भरती थी और 2022 के जुलाई में इसका पेपर हुआ था तो 5, 6, 7, 8 जुलाई हम लोग कर चुके हैं आज हम लोग करने जा रहे हैं एक 11 जुलाई का पेपर तो 11 जुलाई का पहला पेपर है यह morning shift का जो सुबह के समय में होता है PDF पहले की तरह इसी वीडियो के साथ attached है description box में देख लिजेगा अमीद है आप लोगों ने solve कर लिया होगा जिनको ना मिली हो वो download कर लें ठीक है बाकी सारा process पुराना है पिछले वीडियो नहीं देखे हो तो देख लो चलो start करते हैं आज का हम लोग discussion और पहला question आपकी screen पर किस चीज़ से related है देखके ही लग रहा है कि यह error का question है ठीक है slash लगे हुए है error ढोलना है चलो शुरू करते हैं sentence पढ़ो पहले लिखा to descend a cracked mountain cracked मतलब जो खुरतरा होता है टूटा फूटा होता है उससे descend का मतलब क्या होता है उतरना तो इसका apposite अगर कोई पूछ लेता है तो क्या होता है a s c e n d होगा ठीक है तो यह ascend होता है ascend का मतलब क्या होता है चड़ना यह a से अब चड़ते हो और descend का मतलब क्या हो जाता है उतरना ठीक है यह मालो कभी आ गया पूछ लिया तो यह उतरने के लिए लगता है ठीक है दो बाते हो गई तो किसी क्रेग्ड माउंटेन पर से उतरना यह to descend लिखा है तो किसी माउंटेन से उतरना कहा रहे हैं कि however most difficult and dangerous than to ascend चड़ने के पिक्षा उतरना ज्यादा कठिन होता है तो अब compare कर रहे हैं चड़ने में और उतरने में compare कर रहे हैं तो compare करने में comparative degree लगती है superlative नहीं लगती है इन्होंने का वाज most difficult और फिर यहां क्या लगा है and dangerous के बाद यह दैन लगा हुआ है तो दैन के साथ में most लगा होगे या more लगा होगे बहिया जाहिर सी बात है most दैन नहीं होता more दैन होता है तो गलती कहा होगा यह वाला गलत हो गया तो आपका answer कंशा हो गया three वाला ठीक है उमीद है समझ गए होगे next question पर आजाओ question number two है यह क्या कह रहे है एंटरीम बताना है आपको एंटरीम क्या होगा impartial impartial के मतलब क्या होता है बिना भेद भाव के ठीक है ना बिना भेद भाव के जो पक्सपात नहीं करता जो एक आंक से देखता है सब को ठीक है इसका एंटरीम intellectual बुद्धी से related है यह होगा नहीं objective वस्तुपरक है यह होगा नहीं biased मतलब होता है भेद भाव पूर्ड तो impartial बिना भेद भाव के और biased मतलब भेद भाव पूर्ड तो यहीं हो गया आपका एंटरीम इसका पियस का मतलब क्या होता है पवित्र होता है सुद्ध होता है यह मतलब बनुष्ट के लिए यूज़ किया जाता है पियस सोल पवित्र आत्मा ऐसे ही दूसरा वर लेना चाहो तो होली लिख सकते हो एक और लिख सकते हो sacred स-a-c-r-e-d तो यह साइनोनिम हो गए पियस मतलब holy मतलब पवित्र सेक्रेड मतलब भी पवित्र होता है तीन साइनोनिम हो गए आपके clear चलिये आगे बढ़ते हैं अगला question देते है हम लोग question number 3 3 में क्या है देखो यह underline किया हुआ है underline किया हुआ है तो improvement का question होगा ठीक है चलो question पढ़के रेखते है हम लोग Austin can be saw changing cobs with a sickle तो Austin को ब्याक्ति है, वो cops को हसिया लेके दोडा रहाता सिकल समझ रहे न, हसिया होता है कैसा होता है हसिया, यह ऐसे एक structure होता है ऐसे ऐसे type का structure होता है, फसल हसल काटने के काम अता है, ठीक है, तो यह हसिया murder भी कर सकते हैं ठीक है, चलो अच्छा, तो पस्टिन कैन बी सा ये को ये बी लिखा है बी के बाद सा लिखा है ये हो ही नहीं सकता क्यों नहीं हो सकता फिर वही पुरानी कहानी बी की किसी भी फॉर्म के साथ जैसे बी लगाएं बी की कोई भी फॉर्म का मतलब चाहे इज हो एम हो आर हो वाज हो वर हो बी हो बीन हो सकते हो या नहीं लगा सकते हो यह बात हो गई या बी के साथ फर्स्ट फार्म लगा सकते हो क्या बी के साथ सकेंड फार्म लगा सकते हो क्या बी के साथ थर्ड फार्म लगा सकते हो क्या आप बी के साथ आएंजी फार्म लगा सकते हो तो इतनी सारे चांस हैं तो बी के बाद SES नहीं लगा सकते हो, First Form नहीं लगा सकते हो Second Form नहीं लगा सकते हो B के साथ आप 3rd Form लगा सकते हो किसमें Passive Voice में अगर आप Siive Voice का Syndance ले तो B के साथ 3rd Form लगा सकते हो और B के साथ ING Form कभ लगता है जब आप Active Voice में होते מש that separately तो दो पासिबल है अगर active wise में है तो B के साथ ing farm passive wise में होगा तो B के साथ third farm लगा सकते हो ठीक है तो अब इस question में क्या होना चाहिए देखो B है B के बाद sa लगा हुआ यह तो हो नहीं सकता या तो ing लगाओ और या तो फिर क्या लगाओ वर्व की third farm लगाओ तो देखते हैं इसी passive wise में है और यह एक active wise में है ठीक है तो लिखा है कि Austen can be so ये बताओ यह देखने का काम Austen कर रहा है कोई और तो Austen को देखा जा सकता है और Austen देख सकता है ऐसा नहीं हैं तो यह structure क्या है यह passive का structure है तो passive के structure में हम सा की जिगेंपर क्या लगाएंगे scene लगाएंगे answer ढूड़ो यह लिखा है B यह वाला पहला वाला का can be scene तो पहला answer हो गया इसमें ठीक है अब इस बारे में और detail जाना चाहते हो तो हमारा जो verb form का एक वीडियो है verb form पे ठीक है तो उसको आप पढ़ना लो सारा का सारा ममला clear हो जाएगा description box में उसका link भी दे दिया हो धूल लीजेगा अगर आपको पढ़ने की जरूरत महसूस हो रही है तो तो आज आए question number 4 में question number 4 देखो क्या लिखा है the defendants liar defendant मतब क्यों होता है बचाओ पक्ष वाला ठीक एक prosecution liar होता है जो आरोप लगाता है defendant's liar के मतब जो बचाओ पक्ष का वकील होता है ठीक liar defense कहते है उनको defendant's liar argued तर्क किया कि his past offenses उसके जो पिछले गुनाह थे were dash to this case वो इस case से dash है मतब यहां तो relevant नहीं होंगे क्योंकि defendant का liar है बहुत कादे से समझेगा बाद को defendant liar है तो वो उस अपने मौकिल को अपने client को बचाना चाहेगा बचाना चाहेगा तो वो यह कहेगा कि इसके जो पिछले अपराद है गुनाह है उसका इन को यह और अरो पक्षवाला पोंशिकुष्ण लायर होगा तो कहेगा पिछले यह इसने पहले गुनाह किए हैं तो फिर कर सकता है बचा वाला कहेगा पिछली गुनाहं का इससे कोई लेना देना नहीं तो क्या होगा उसे not related अब यहां देख लो आपसन में contagious होता है संक्रामक तो यह संक्रामक से कोई मतलब नहीं है spacious जहां जो खुब जगह घरता है यह भी नहीं होगा arrogant बहुत घमंडी टाइप का होगा यह भी नहीं होगा irrelevant का मतलब क्या होगा आप रासंगिक not related तो यह हमारा आंसर होगा बचाओ पक्षकोव एकिल यहीं कहेगा कि पिछले इसके पिछले अपरादों का इस के से कोई लेना देना नहीं है तो यह हो गया वह irrelevant है तो आगे आपका answer number four आगे आ जाę question number फाइब में हैं यह है synonym का synonym किसका है प्रोवय का part का मतलब क्या होता है किसी चीज़ को उक्साना उक्साना बॉरा काम के लिए यूज किया जाता है उक्साना दो तरह का होता है अच्छा काम करने के लिए या बुरा काम के लिए उक्साना होता है जिसे दो लोग जबड़ा कर रहे हों ठीक है मतब पकड़ा-पकड़ी हो गई है तेरी मेरी चल रहा है ऐसे ही और उसे में एक आजमी आखे करें मर मर तो पतार रगा जो नहीं वोने वाला है वो जाएगा ठीक है दो आपको इसको प्रोवोक कर दिया कोई काम करने के लिये तो बुरा काम करने के लिए लिए उक्साते हैं लोग उक्सा न हो गया तो इसके लिए एक वर्ड आता है instigate हो जाता है insight होता है arouse होता है ठीक है तो अब देखो और वर्ड देखो inhibit का मतलब होता है रोकना किसी को inhibit क्या हो गया किसी को रोकना इसके और वर्ड लेना चाहूंच क्या हो गया प्राहिबिट हो जाएगा, प्रिवेंट हो जाएगा, रिफ्रेन हो जाएगा, यह हो गया प्राहिबिट, ठीक है, प्रिवेंट है, और सुन लो, प्राहिबिट है, प्रिवेंट है, रिफ्रेन है, एबस्टेन है, यह सब चीज़े होती है, रोकने के लिए, फार्बिट है, इ वीवस करना कह सकते हो constraint का मितलब क्या हो गया वीवस करना ठीक है बात समझ गये यह हो गये वीवस करना तो आंसर मिला आपको अराउज होगा ठीक है मैं अब फिर इसको साफ करके पता देता हूं प्रोवोक का जो synonym होगा वो क्या होगा अराउज होगा ठीक है आगे आजो question number six में तो यह six क्या कह रहा है आप देखो भाया six में है आपका फिर वही no improvement required एक portion underline किया गया है improvement करना है तो question पड़ो लेखा है non only did he did the men add in the work but the woman also did their part तो ना कि वहल मैं ने इस काम में सहायता दी बलकि महलाओं ने भी अपना अपनी भूमी का अदा कि अपना part play किया तो अब देखो यहां पे लिखा है बट also but also किसके साथ यूज किया जाता है आपको अच्छे से पता होगा आज बच्पनस से पढ़ रखेो not only के साथ लगता है but also not only but also यह रहा आपका not only but also तो कौन सा लगाना होगा आपका not only but also यह होगा ठीक है यह बच्छों अला कुश्छन था यार यह तो मेरे बिना बिताई भी कर लिए होगे ठीक है अगला कुश्छन आजा अगर यह गलत हो गया तो समझें सत्याना से है इडियम है इवीनिंग बतानी है spill the beans इस्पिल the beans का मत्ता है disclose the secret disclose the secret आप राज को खोल दे रहे हैं यह हुआ disclose the secret यह हुआ तो disclose the secret में क्या आएगा to drop something बिलकुल नहीं to find out something ना बिलकुल नहीं give to give away the secret yes यही होगा तो यह होगा तो यह होगा तो इसरा वाला हो गया भेद खोल देना राज खोल देना ठीक है आगे आजा अगला क्वेशन है क्या इसमें पूछने करेक्टली स्पेल्ट वर्ड बहुत ध्यांदेना करेक्टली स्पेल्ट है मतलब गलत वाला नहीं ढूड़न देखो मोनो हो जाता है और इसमें थीस्ट जोड़ोगे तो टी एच आई एस टी होता है टी एच आई एस टी होगा ठीक है हाइपोथेसिस है अब इसके बाद हाइपोथेसिस की स्पेलिंग एकदम से करेक्ट है कोई गलती नहीं है प्री हिस्टोरिक में प्री जानते हो पी तो यह भी गलत हो गई तो यह भी गलत हो गई तो आंसर में सपलींक भलत हो नहीं होग में हमारे छलो आगे आजाएं यह कुेस्टन है अभुप से बताना सुनटेंज में साइनोनम बताना है लिखा कि अ have been greatly exaggerated यह जो फीगर्स हैं वह बहुत ज्यादा बढ़ाई चढ़ाई गई है तो बढ़ाई चढ़ा करके इसका साइनोनियम ढूड़ना है अब लिखाए अंडरेस्टेटेट मतलब क्या होता किसी की वैलू को घटा देना कम कर देना किसी में डायलाग था बढ़ाई तो मैंगिवाइब करने करने के मताब क्यह हुआ धीर्मिआ कर दो मैंगिवाइब करने का गजऑ थे मैंगिवर धोर्मिंगा ठीक है तो बढ़ाने के लिए लेगा be little तो little की वर्ब है little की वर्ब बनाऊगे तो मतलब क्या हुआ कम करने के लिए लगेगा न यह यह कम करने के लिए लगा है ignore को मतलब उपेक्षा करना हो गया ठीक है तो दो antonym हो गए और एक synonym दिया हुआ है दोनों काम कर लो आप यहां पे आप लोग exaggerated मतब बढ़ाया हुआ, understated मतब घटाया हुआ, यह antonym हो गया, magnified क्या हुआ, synonym हो गया, बढ़ाया हुआ, be little मतब घटाया हुआ, a हो गया, antonym हो गया, और इसका कोई लेना देना यहां पर नहीं है, तो इसके दो synonym हो और दो antonym हो गये, अब आज़ो question number 10 पर, ठीक है, तो question number 10 देखो भीया, क्या कर रहा है, फिर भाई, error का question है, तुछरा उपर कर देते हैं इनको, करना क्या है हम लोगों को error ढोनी है, anosmia, anosmia क्या होता है, देखो, anosmia noj से बना हुआ है, noj, noj का मतलब क्या हुआ, जब तुम्हारी ना काम ना कर रही हो, तो anosmia हो जाएगा, तके पहले आ लगा दो, anosmia के मतलब ना अच्छी ना बुरी कोई गंधा नहीं आ रही है, ना कुछ महक रहा है, ना कुछ बदू हो रही है, समझगे, koronak time में यही होता था, तो completed loss नहीं होता दी, यह complete loss होता है, ed नहीं लगाना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, complete loss पूरी तरह से सूहने की छमता चली जाती है, तो उस क्यों कहते हैं, complete loss तो कहां है इसमें, यह दिया है, दूसरा वाला completed loss, यह हमारा answer हो जाएगा, दूसरे पार्ट में error निकल आई, ठीक है, अब आज ओ, question number 13 में, यह क्या कह रहा है, antonym का question है, antonym किसका पताना है, यह देखो लिखा हुआ, eradicate का, these types of insects are usually very difficult to eradicate, इस तरह के insects को eradicate का मतलब, eradicate मतलब मिटा देना, मिटा देना, अब eradicate मिटाना, किस चीज को मिटाना, हमेशा के लिए मिटा देना, ठीक है, एदम सफाया कर देना, जिसको कहते हो, तो कौन सा बढ़ आएगा, emancipate, emancipate, अब यहाँ emancipate, तो खेर होगा नहीं, क्योंकि अपको antonym लगाना है, तो emancipate नहीं हो पाएगा, annihilate, यह भी समूल नास कर देना होता है, और devastate, यह भी बिद्ध्वन्स करने के लिए लगता है, तो कंजर्व, कंजर्व का मतलब होता है, संरक्षण करना, इनको बचा के रखना, ठीक है, तो आप कौन सा हो गया, आपका संरक्षण, अब emancipation क्या होता है, actually, मुक्ती, मुक्ती देना, तो यहां मुक्ती-वक्ती का तो कोई senza है नहीं, इसका कोई लेना देना नहीं है, अब annihilate का मतलब, वह annihilate मतलब वही होता है, annihilate, जड़ से, जड़ से समाप्ट कर देना, ठीक है, जिसे में लोग कोई बिमारी हो, उसको समूल नास कर देना एनिहिलेट कर देना होता है विद्वन्स कर देना तो ये वाला दूसरा वाला साइनोनीम हो जाएगा ये चौथा वाला साइनोनीम हो जाएगा और तीसरा वाला एंटोनीम हो जाएगा पहले वाले का कोई लेना देना नहीं है तो आंसर कौंसा हुआ तो आपका कंजर्व थर्ड वाला हो जाएगा क्लियर फिर से एक बार देख लो एरेडिकेट का जो अपोजिट होगा वो कंजर्व होगा इन्हीं एरेडिकेट मतब समाप्त करना कंजर्व का मतब कॉंपरेटिव डिगरी के साथ क्या लगता है दैन लगता है अब ढोड़ लो दैन कहा है यह दिया हुआ है यह वाला दैन नहीं लगेगा ठीक है दो खाना खाना तो आंसर क्यों से हो गया फोर वाला हो ठीक है आगे बढ़ जाओ यह बहुत आसान क्वेश्टन था क्या समझा तो आगे आ जाओ अब इस वाले में जी है अन्रलाइन पार्ट को एक अडियम है यह उसकी जगह पर क्या लगा सकते हो या उस अडियम की मेनिंग बताओ तो इस यू कीप डॉजिंग यूर मैनेजर काल मतब अगर आप अपने मैनेजर की कॉल को डॉज करते हो चकमा देते हो अंसोना करते हो तो you will be in you will be on thin ice thin ice मतब पतली बरफ पर खड़े हो मतब खत्रे में risk ठीक है नहीं तो भी on thin ice का मतब होता खत्रे में risk पर होना तो in a risky situation पहला वाला ही answer हो गया in a risky situation छोड़ो अब और करने की क्या जरूरत है answer मिल गया अब आजो 14 नमबर पे question 14 one was substitution sentence पढ़ो climb or move with difficulty जब हम जिसे मान लोग सीड़ियां चड़ रहे हैं बहुत कठिनाई से चड़ पा रहे हैं या move कर रहे हैं तो चल नहीं पा रहे हैं ठीक से नहीं चल पा रहे हैं या हम बहुत a lot of effort बहुत कोशिस करके चल पा रहे हैं ठीक है typically using one's hand or feet मतलब हाथ पैर का movement ठीक से नहीं होता है तो उसको हम लोग क्या कहते है actually उसको हम लोग कहते है clamber क्या होगा clamber होगा ठीक है एक world में आ गया पीडागोजी क्या होती है ये बालविकास होता है और quake का मतलब होता है नीम हकीम नीम हकीम का मतलब आप समझ रहे हैं नीम हकीम को कहते हैं आप जोला चाप doctor ठीक है जिन्होंने कोई degree नहीं ली हो और लेकिन इलाज करते हो लो पीछे हटना ठीक है मालो कई मार पीठ हो रही है देखे आगे खतरा है तो पीछे की सखले वह retreat हो जाता है चलो आगया जाओ हमारा next question है 15 15 में देखो क्या कह रहे हैं पहले देख रहेते हैं statement समझ में आ रहा है improvement का question है ठीक है ये लिखा है improvement ये underline किया हुआ है including include burning and eating देखो को लिखा है कि the probable side effects of this meditation तो ये जो medication है ये जो दवा चल रही है इसके संभावित side effects में सामिल है burning and eating मतलब burning and eating हो सकती है तो इसमें करना क्या है आपको की burning and eating में तो कोई गलती नहीं है ठीक है अब आ जाओ ये वर्ब देखनी है हमको वर्ब देखें सहीं लगा है तो इस वर् प्रॉबेबल side effects और ये जो side effects है ये क्या है plural में है ठीक plural में है तो वर्ब include क्या है ये भी plural में वर्ब है तो plural subject के साथ plural वर्ब लगी है तो कोई गलती ही नहीं है ठीक है तो इसमें क्या लगेगा आपको no improvement लगेगा अगर आप ये सोच रहे हो ना includes लगा दें तो include करोगे तो singular वर्ब हो जाएगी subject plural है वर्ब singular नहीं लगेगी गलत हो जाएगा ठीक है clear चलो आगे बढ़ते हैं तो answer कौँसा हुआ इसका answer हुआ four वाला ठीक है आप आगे बढ़ो question number 16 incorrectly spelled पहले क्या था correctly spelled अब की बार क्या है incorrectly ध्यान देना incorrectly तो अपीज का spelling correct है तो answer नहीं होगा ये अगर ये spelling सही हो गई तो answer गलत हो गया अपीज का मतलब क्या होता है मनाना या तुस्टी करण ठीक है तुस्टी करण ठीक कोई नाराज ना हो जाए इसके लिए जो हम लोग वो उसकी लल्लो चपो करते हैं वह हो गया मनाना अगला वर्ड है अबरेंट ठीक है तो आप आर्बेट्रिर यह होता है मनमाना इससाहि तो आंसर नहीं होगा इसका इंशिपिट का मतलब होता ना Haaldi की जो खिचड़ी बनती है तो फीका जिसमें कोई टेस्ट नहीं होता उसको कहते हैं इंसिपीट बेस्वाद ठीक है आंसर कौसा हो गया फॉर वाला जिसकी स्पेलिंग अलगत है अब आगे आजो कोशन नमर 17 17 में क्या है वही खाली जिगा भरो क्या भरना है चलो देखते हैं तो तुडे योर रे प्रिजेंटेशन वाज डैस सभा की प्रिजेंटेसन से अच्छी थी तो अब यह देखो भrzyवे बैटर दैन तो लगा ही है तो कॉम्परेटिव लिग्री के पहले अब क्या लगा सकते हो फिरिजर्वopt के पहले अगर कुछ यूज़ कर सकते हो यह सब हैं जिस वह आप comparative degree के पहले लगा सकते हो ठीक है अब यह बिटर आल्रेडी comparative है तो बिटर के वह फोर वाला हो गया आज इत्तफाक है फोर वाला आंसर कुछ ज्यादा ही सटीक हो रहा है अब अगला question है हमारा देखो देखके लगी रहा है कि यह error का question है ठीक है यह देखो चलो डूटे है my teacher said to me teacher ने मुझसे कहा क्या कहा that लगा हुआ है all that glitters were not gold तो all that glitters is not gold क्या होता है all that glitters is not gold यह मुहावरा है जी तो कहा है यह लगा है वर answer का उनसा हो गया first वाला हो गया ठीक है अब आगए हम लोग 19 पे 19 में फिर वही फिलर दिया हुआ है अब आगया जो his autobiography will be one of the most dash awaited books किसी के autobiography आ रही है उसका लोग बहुत दिनों से इंतजार करें तो awaited क्या है जी awaited है वर्ब तो इसके पहले आप लगाओ तो क्या होगा एडवर्ब लगाओगे ठीक है वर्ब के लिए हम क्या लगाते हैं एडवर्ब यूज करते हैं यहाँ डूड़ो eagerly वेड़व है ठीक है definitely है यह भी एड़वर्ब है badly है slowly है अब यह बताओ इंतजार कर रहे हो तो कुसलता पुरिए करने में कौन सी कुसलता की ज़रुरतओं नहीं होगा badly awaited इब यह एक हो गया and slowly awaited तो بचिज किसी का बुरी तरह इंतजार हो रहा है या उत्सुकता पुरुवत इंतजार हो रहा है तो badly और Eagerly में जीतेगा कौन Eagerly किसी चीज का autobiography बगरे का इंतजार उत्सुकता से होता है badly नहीं होता excitedly होता है eagerly होता है enthusiastically होता है ठीक है तो Eagerly लगाओ यहां पर ठीक है अब आज ओ 20 पे चाहे 20 में फिर वही अंडरलाइन किया हुआ है यह देख लो ठीक लिखा है थैंक यू आल आप सब लोगों को शुक्रिया फार कमिंग so earlier at the morning तो पहली बात the morning में at नहीं इन लगता है और so earlier यहां comparative डिगरी ना लगा के क्या लगाना चाहिए था so early in the morning ठीक है तो कहा मिलेगा early in the morning early in the morning देखो इसमें morning तो underline नहीं होना चाहिए था early in the क्या होगा early in the होना चाहिए morning को गोली मरू morning underline नहीं होना चाहिए था के वद इतना होना चाहिए ठाइए यह morning underline नहीं है ठीक तो यह अब का अंसर हो जाएगा early in the ठीक अब आजाओ अब आते हैं हम लोग 21 से लेकर के 25 तक में करना क्या होता है यह पहले से ही पता है यार जो हर बार करते आए हैं केतना बताएंगे यह आजाओ यहां भरना शुरू करते हैं हम लोग question number 21 with up to 50,000 species of spiders पच्चास हजार प्रजातियां spider की रिप अपरे मकडियों की पचास हजार प्रजातियां इसके साथ इनने का कि spider habitat spider की जो habitat है वो varied as मतलब यहां full stop लगा हुआ है तो बहुत ही मतलब ज्यादा vary करते हैं vary क्या हुआ different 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 होते हैं ठीक है तो vary करना मतलब अंतर होना तो फिर यहां पर क्या हो गया वर्ब हो गई वर्ब है वर्ब है तो यहां क्या चाहिए हमको adverb चाहिए वर्ब के साथ लगाओगे तो वर्ब का धंग बताने के लिए adverb लगाओगे ठीक है पहले वाले में spiders are dash to live anywhere तो कोई रह सकते हैं तो रह सकने के लिए यहां पर डुवाले में आएगा फिल लिखादे does not live in bodies of water यह वाटर बोडी में नहीं रह सकते तो वाटर बोडी में नहीं रह सकते तो यह kind not वगयरा जैसे लगेगा रहेगा प्रजेंट में काइन नाट लग सकता है do not लग सकता है ठीक है विल नाट तो future में चला जाएगा होगा नहीं वो प्रजेंट में ही रहना होगा क्योंकि पूरा पैसज spiders के बारे में है और उनकी आदत प्रजेंट में रहेगी ठीक है उनके नेचर से रिलेटेड है तो यह past हुआ नहीं अभी past नहीं हुआ है कोई चीज जब किसी के जब क नहीं देख सकते बटकें एडॉप्ट बटकें एडॉप्ट डैस आलमोस्ट एनी टाइप आफ इन्वार्मेंट तो पानी वाला और हवा वाला छोड़के बाकी वो कहीं भी रह सकते हैं कोई भी atmosphere को किसी भी environment को एडॉप्ट कर लेते हैं ठीक है तो यहां लिखा है यह hot के साथ क्या लेखा cool तो wet के साथ क्या लेगा ड्राइ लगेगा और क्या गीला सूखा ठीक है ठंडा गरम गीला सूखा यह आ जाएगा ठीक है अब आ गया जो एक एक करके भरना सुरू करते हैं तो पहला वाला जो है वो क्या कह रहा है पहला क्या है habitat very dash तो मत्तब क्या वह एडवर्ब चाहिए यहां पर हमको एडवर्ब एडवर्ब के लिए क्या लगाओगे widely बिल्कुल सही very widely wide नहीं लगेगा वाइड वाइडर वाइडर स्टेक्टिव है यह नहीं लगेगा क्या लगेगा widely एडवर्ब की जरूरत है हमें ठीक है दूसरे वाली question पर आजो म अपने दिया है क्या बिलकुल नहीं वह अथराइड नहीं है courageous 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 सहस्वास की बात नहीं होगी natural चीज होती है हारवर्ड भी नहीं हो क्या होगा able to तो इसपाइडर्स आर एबल टो लिप चंता बताई जा रही है ना और दूसरी बात यह किसके साथ लगा सकते हो एबल के साथ लगा सकते है एबल टू ठीक है इसी के साथ सुटेबल बैट भी रहा है और सेंस भी सही है क्यों उनके अंदर यह चंता पाई जाती है कि वह कहीं भी रह सकते हैं अंटार्ग्टिका को छोड़कर फिर इसी को explain करने के लिए कहा कि वह water bodies या air में नहीं रह सकते है तो सबर्ड वाले फिर में क्या होगा ábो अब दे के बात को होगा नहीं रह सकते का eg아니wn मिल जाए तो अच्छा है काइं दिया नहीं सब क्या लिए दिया दिया ,दिया दिया दो दिया तो दिड होगा नहीं क्योंकि गवार दो रहेगा फिर फूरρω नंबर को के लिए तो तो फिलर नमबर 4 में क्या दिया हुआ है। यहां हमको लिखा हैडॉप्ट एडॉप्ट के बाद क्या लगता है। फिक्स है और कोई लग दो लग नहीं सकता। ठीक तर एडॉप्ट के बाद टूओ फिक्स प्रेपोजेसन है। आप उसके हाँ सोचना या उसमें मंतन मनन करने के कोई ज़रूरत नहीं है वो याद करेजिए रप्ट के बाद टू लगेगा अब उसके बाद क्या लिखाते हैं हम इने बताई दिया था होट या कूल वेट या ड्राई तो ड्राई रोंड के लगा और क्या कुछ मतलब ही नहीं है और डैंप और डिवी और मगी यह सब लगाना ही नहीं है ठीक वेट का पोजिट लगाना है में ड्राई लगाना है खतम होगी कहान इनकी ठीक है तो इस तरह से हम लोगों ने क्या कर लिया 11 जुलाई का तो अभी तक हम लोग कितना कर चुके हैं करीब करीब चार उधर हो निकल गए तो और यह कि यह निकल आया तो सोलह सतरा मतब तेरह और पे होंगे चार चार डेट निकले हैं तो आतिया बारा फॉर इन्टो थ्री बारा पहले हो चुका है आज प्लस आगया पांचवे में तो प्लस वन कितना होगा आज तेरह होगा यह ठीक है चलिए तो यह सिसन अप लोगों को कैसा लगा समझ में आ झाल प्लस चार ठागया ट्योल को कैसा जर».